क्या आप किसी भी प्रकार के पार्टी फंक्शन की तयारी कर रही हैं, जिसके लिए स्थान खोज रही हूँ, तो आईए आपका स्वागत है। पुनतया वातान कूलेत सभी आधूनिक सुविधाव के साथ शिवानी मेरिज हौल और सवाप मनाई यवस्था हम करेंगे। समवैदानिक पद पर होते हुए समाज में भावना बढ़काने का कम कर रहे हैं जीतानामाजी के, अनर्गल बयान से सनातन धर्म और पूजा पदती में आस्ता रखने वाले लोगों को ठेस पहुची है, जिसको लेकर भागलपूर कोट में प्राथमी की दर्ज कराई गई ह इस बार शहर के किसी भी चर्च में नहीं जला पाएंगे, कैंडल ओमिक्रॉन ने छीनी खुशियां 25 दिसम्बर को मनाए जाने वाले क्रिस्मस की उमंग पर इस बार फिर से विराम लग गया है उमंग और आस्ता की बही बयार इस बार लोगों को देखने नहीं मिलेगी 25 दिसम्बर को सुबे से ही गिरिजा घरों में लोगों का पहुचने का सिलसला शुरू हो जाता था शायद इस बार भी लोग गिरिजा घर पहुचेंगे लेकिन इस बार भी उन्हें गेट के बाहर ही कैंडल जला कर लोटना पड़ेगा पादर थॉमस ने बताया कि इसाई भाईयों के लिए गिरिजा घर खुले रहेंगे बाहर से आने वाले लोगों पर रोक रहेगी गिरिणय ओमिक्रॉन के तीसरी लहर को देखते हुए लिया गया इस बार क्रिस्मस भवे तरीके से नहीं मनाया जाएगा पादर ने ये भी कहा कि समाज में शांती वसद्भाव कायम रहे इसको लेकर वो प्रभू येशु से प्राटना करेंगे लोगों से भी आपस में प्रेम बनाये रखने की अपील की क्योंकि क्रिस्मस आपसी प्रेम वसद्भाव का संदेश दोता है इस बार कचहरी चौक के स्थिद बेनेजिक्ट चर्च को आकरशक बनाया गया है चाचो जाने वाले लोग इस बार इस भव्य चर्च को देखने के इंतिसार में थे जो अब पूरा नहीं हो पाएगा सिकंदर पूर के रहने वाले राहुल कुमार ने बताया कि इस बार चर्च को भव्य बनाया गया था जिसको देखने की चाहत थी सेल्फी भी लेने की चाहत थी लेकिन इस बार इसको बंद रखा जाएगा वही नातनगर की सोनाली कुमारी ने बताया कि इस बार चर्च में सेलफी लेने की चाहत थी जो अब नहीं ले पाएंगी कि इस बार चर्च में सेलफी ले पाएंगी महुतसफ सहरस्ता जिले में भाग लेने का मौका मिलेगा जिला इस तरिये युवा महुतसफ 2021 में प्रदर्श कला एवं चाक्षुष कला की विभिन्न विधाव की प्रतियोगिता आयूजित की गई जिसमें 15-35 वर्ष आयूवर के युवा कलाकारों ने भाग लिया कला संस्क प्रतियोवं युवा विभाग बिहार सरकार और जिला प्रशासन के तत्वाव धान में दो दिवसिये जिला इस्तरिये सांस्कृतिक कारिक्रम आयूचित किया गया उसमें सामोहिक रूप से प्रतिवारानी डीडीसी भागलपुर के अलावा कई पदादिकारियों ने प्रज्वलन कर कारिक्रम की शुर्वात की पर्तिभा है उसको अस्थान देने के लिए और अपनी कलास संस्कृति को संग्रक्षित रखने का परियास है और यहां से जो भी परतिभागी चैनित होंगे यह राजस्तरिये युवावत सब में सहर्शा में शामिल होंगे और वहाँ परतिभागी अपना अच्छा परफा राश्टिय युवाउत सब में वहाँ सामिल होंगे आलूत पादन की तक्नीक सीखने 60 क्रशकों कदल हुआ पटना रवाना आत्मा भागलपूर द्वारा केंद्रिये आलू अनुसंधान केंद्र पटना में आयोजित आत्मा भागलपूर के प्रभाद कुमार सिंग ने बताया कि इस तीन दिवसीय परिभ्रमन कारिक्रम में सभी 16 प्रखंडों से प्रगदिशील किसान किसान हिज समूह एवं खाद्य सुरक्षा समूह से भीजा जा रहा है मिट्टी और ईचोरी मामले में आजाद हिंद मोर्चा द्वारा आवेदन देकर की गई कारिवाई की माँ इसको लेकर राजस्टी ओजी केंदर पाल, SDPO दिलीप कुमार ने नई मंडी सब्जी मंडी की जगों का निरिक्षन किया निरिक्षन के दोरान मौके से मिट्टी कटी हुई पाई गई उसके बाद अधिकारियों ने नवगच्षया आरपी एफ पोस्ट पर जाकर विखटना की जानकारी ली वही नवगच्षया स्टेशन अधिक्षक एनके तिवारी से भी संबंद में पूछा एनके तिवारी ने बताया कि स्टेशन के दो नंबर की तरफ बन रहे फुट ओवर ब्रिच के संपर्पत में ये मिट्टी डाली जा रही है जिसके बाद अधिकारी बिफर पड़े और मौके पर मौझूद नवगच्षया थाना प्रभारी भरत भूशन जी आरपी थाना प्रभारी प्रमोद सिंग को कारिवाई करने के लिए कहा वही मौके पर मौझूद राजेंद्र यादव ने कहा कि रात में इस तरीके से मिट्टी काली जाना ये बड़ा अपराद है आरोपियों पर कारिवाई सरूर की जानी चाहिए नौगच्छिया में लगातार जाम बरसों से लग रहा है इस जाम से राहत पाने के लिए आम जनता की मांग पर नौगच्छिया के स्पी सहब, स्डियों सहब, ततकालीन और नगर अध्यक्ष, ये स्क्यूटी, आरपी अप, जी आरपी, ढीस पी सहब, सब मिल करके एक नए सब्जी मार्केट का वहाँ निर्मान कराया गया, ये जो है आपको बालकोदाम चौक से पूरब नौगच्छिया में, वहाँ लगा, दुकानदार को एलाउट किया गया, कडिव देर सब्सक्राइब को लगाया गया, लाटरी इसी साल, इसी साल पहुंच माय में ना पहले, और सब को लाटरी सिस्टम से दुकान ने लाट किया गया, दुकानदार लोग सब्जी चलाने भी लगे, दूसरा फेज जो कोरोना का आया, इसलिए परसासन का निर्देश मिला कि आप लोग घूम घूम के ठेला पर यातरतातर बेचिये, जिसके चलते होई लोग खाली करन पड़ा, यतरतर घूम करके अभी तक बेच रहा है, परसासन का पूने निर्देश नहीं हुआ, वहाँ बेचने का इसलिए अभी तक नहीं आया है, और इसका नजाज फैदा, रेलवे के एक कोई ठीकेदार है, जो रेलवे स्टेशन पर ओभर बिरीज बना है, वो से नया तोला धक्षिन की और एप्रोचिंग रोड जो जाता है, वो अधूरा था, उसको भरक इसी जैसी भी मसीन से हटिया का इटा सोलिंग और मिट्टी करिब 200 फीट चवड़ा, 300 फीट लंबा और करिब 4 लोगमानपुर सिंग कुंद में कटाव से विस्थापितों का भाजपा जुला ध्यक्ष ने लिया जायसा, नवगच्षे के खरीक प्रकंड के लोगमानपुर सिंग कुंद में कटाव के विस्थापितों का जायजा भाजपा कारेकर दाओं ने लिया, सिंग कुंद में कोसी नदी के कटाव में सैकडो परिवार विस्थापित होकर यत्रततर के लिए जापानल वशौचाले बनवाने की मांग की प्रभारी मंत्री राम सुरत कुमार से कटाव इस थल का निरिक्षन कर कटाव निरोधी कारे शीगर ही करवाया जाए यदि जल्द ही कटाव निरोधी कारे नहीं हुआ तो एक बड़ी आबादी विस्थापित हो जाएगी जल्सनसादन विभाग के कारे पालक अभियंता को भी इस संबंद में जानकारी दी गए ताकि कटाव रोकने के कारे समय से थोस तरीके से हो सके गांजा बेचे जाने के सूचना पर पान मसाला व्यफसाई को लिया गया हिरासत में दुकानदारों ने विरोध में धाई घंटे बाबा विशू राउद्पुल के संपर्क पत को किया जा कटवा में गांजा बेचे जाने की गुप्त सूचना मिलने पर पुलिस ने गुर्वार के सुभेग पान मसाला व्यफसाई को मिलन चौक से अपनी हिरासत में लेकर ठाना ले आए जिसके विरोध में वहां के दर्जनों आक्रोशित दुकानदारों ने अपने समर्थकों के साथ मिलन चौक स्थेट बाबा विशू राउद्पुल के संपर्क पत पर बांस पल्ली लगा कर करीब धाई घंटे तक सड़क जाम कर दी जाम लगते ही फोर्लेन सड़क के दोनों तरफ वहनों की लंबी कतारे लग गए मदेपुरा जिले के मंजोले से महादेव पुर्गाट जा रहे एकशव यात्रा की बस भी करीब एक घंटा जाम में फसी रही प्रदर्शनकारियों ने भी सड़क पटाय जलाकर हिलासत में लिये गए पान मसाला व्यपसाई नवगशिया थाने के मदत पुर गाउनिवासी सिकेंद्र चौरसिया के बेते चंदन कुमार को छोड़े जाने की मांग कर रहे थे कुछ गर्माने लोगों ने प्रदर्शनकारियों को समझा बुजा कर जाम हटवाया थानाद्यक्ष चंदन कुमार दूबे ने बताया कि गांजा बेचे जाने की गुपतु सूशना मिलने पर चंदन कुमार को पूछताच के लिए थाने लाया गया था पूछताच में पता चला कि चंदन दुकान दुकान जाकर पान मसाला खैनी वबीदी सप्लाई करता है इसी बीच आक्रोशित पान दुकानदारों ने कुछ समय के लिए सड़क को जाम कर दिया विएफसाई चंदन कुमार को कोपटा अधिनियम 2003 के तहट 200 रुपे फाइन कर छोड़े जाने के बात पर लोगों ने जाम हटाया गाईवाबैल को हो रहे खुरहा बीमारी से गौपालक परिशान गाईवा बैल को खुरहा बीमारी से गौपालक हलकान परिशान है मवेशी का इस बीमारी से मौत हो रही है क्या है लक्षण गाईवा ने जानवरों को पैर में जखम के साथ धाव हो जाता है वो जखम धीरे धीरे मुग में पैल जाता है और मवेशी के शरीर में बुखार हो जाता है जिससे मवेशी खाने पीने में परिशानी महसूस करता है जिससे वो काफी कमजोर हो जाता है और उसकी मौन भी हो जाती है सबी अलाकों में हाल में कई जानवरों की इस बीमारी से मौत हुई किसान प्रजेश कुमार और गंशाम ने बताया कि किस बीमारी के कारण गाए भैंस भी दूर कम कर देती है जिससे किसानों को काफी परिशानी का सामना करना पड़ता है रंगरा के पशू चिकित्सक डॉक्टर गोपाल बताते हैं कि शेत्र में इस तरह की बीमारी के शुकायत नहीं मिली है अगर मिलती है तो हम लोग इस पर इलाज वर लोगों के बीच बीमारी ना फैले उसके बचाओ की भी जानकारी देंगे प्रमुख वा उप्रमुख चुनाओ वशपत दिलाने को लेकर नवगच्छ अनुमंडल कार्याले परिसर में दंडादिकारी की प्रतिन युक्ती प्रमुख व उप्रमुख का चुनाओ वशबत दिलाने को लेकर नवगच्छ अनुमंडल कार्याले परिसर में दंडादिकारी को तैनात किया गया है 27 दिसंबर से 30 दिसंबर तक के लिए दंडादिकारी की तैनाती की गई दंडादिकारी एनाची कतिस के अनुमंडल कार्याले के मुख्य गेट के पास बार्णी अंत्रन प्रमंडल के कनिया भियंता शशी कुमार नवगची अथाने के अनी राजदेव रमन को तैनात किया गया अनुमंजल कार्याले के सभागार के मुख्य गेट पर सहकारिता पदादिकारी संजे कुमार, महिला पर्यवेक्षिका पिंकी कुमारी दंडादिकारी के रूप में मौजूत रहेंगे पुलिस पदादिकारी अनि मकबूल एहमद रहेंगे अनुमंडल कार्याले के पूरफ ड्रॉप गेट पर पंचाय तक्नीकी सहायक अजीत कुमार को दंडादिकारी अनुमंडल सभागार हाल में सीयो नवगच्या विश्वास आनन पालविकास परियोजना पदादिकारी संगीता कुमारी को दंडादिकारी तैनाफ लिया गया है जारखंड के गोड़ा में लूटकांड के तीन आरोपितों को नवगच्या थाने के पुलिस ने गिरफतार कर लिया आरोपित नवगच्या थाने के पक्रानिवासी धर्मिंदर कुमार सिंग, विपन कुमार, सचिन कुमार है आरोपितों के विरुद गोड़ा जिला हनवार थाने में लूट की प्रात्मी की दर्श है तीनों आरोपितों को गोड़ा जिले की पुलिस ने इस थानिया पुलिस के सहीयोग से घर से गिरफतार किया वहीं समान के साथ चोरी के आरोपितों को नवकचिया थाने के पुलिस ने गिरफतार किया है आरोपित खरी खाने के तुलसी पुल नवासी अबोटसा, खेरी हथाना, गेराबाडी कतिहार, सुशील रवीदास, मदेपुर जिला के बिहारी का जिताने के जब तैली नवासी मुहम्मद जुबैर हैं उनके पास चोरी का चांदी का एक कटोरा, एक चांदी के चमच, दस अजार रुपे नकद, लेडी सपर्स परामत हुआ, वलिस ने तीनों आरोपितों को जेल फिस दिया है